एक बारा सिंग वाला जानवर, बारा सिंगा, स्वतंत्र और गर्व से भरा, एक राजा जैसे उसने अपने बेटे से कहा, मेरी और देखो, मेरे शक्तिशाली सिंगों को देखो, मैं एक चोट से मनुष्य को खतम कर सकता हूँ, बारा सिंगा होना कितना बढ़िया है, तब ही उन्होंने एक शिकारी के बिगुल की अवाज दूर से सुनाई पड़ी, बारा सिंगा तुरंत दोड़ा, उसके पीछे पीछे बेटा भी अश्चर चकित होते हुए दोड़ा, कई देर बाद जब एक शुरक्षित स्थान पर पहुँझ गए, तो उसने पूछा, हे मेरे प बारा सिंगा ने जवाब दिया, हाँ, मैं शक्तिशाली और वीर हूँ, लेकिन जैसे ही मैं वो शिकारी को, मनुष्ये को देखता हूँ, मेरे अंदर कुछ ऐसा च्छा जाता है, कि मैं अपने आप दोड़ने लगता हूँ, मैं चाहूँ या ना चाहूँ, जैसे वो बारा सिंगा, मनुष्ये से बहुत ज़्यादा ताकतवर है, एक चोट में मनुष्ये को खतम कर सकता है, लेकिन देखते ही दोड़ता है, कारण भय, वैसे ही हम अन्युष्य, हम जानते हैं, उपरवाला इधर है, हम उसकी संतान हैं, लेकिन परिशानियों से छुटकार अपाने के लिए, एस्टेलाजर्स, वो मूर्तियों के पीछे दोड़ते हैं, कारण, भय, सबके हर एक के अपने एक कारण हो सकते हैं, जैसे स्टूडेंट, वो उदर जाके माता टेकता है, एक्जाम पास करने के लिए, उसका कारण है, कहते हैं, एक्जाम फियर, एक बिजनिसमेन भी जाता है, उसका कारण बोलते हैं, हाउ टू अर्ण मोर मनी, मोर एंड मोर, कहेंगे लालच, वो मूवी में दिखाते हैं न, हीरो अपनी मा को कहके जाता है, मा मैं वो लक्षमी वाले मंदिर जा रहा हूं, कौन सी लक्षमी, वो जो उस हीरो के कॉलेज म हमें, ये भय, ये लालच, इसके परे जाना है, उस असलियत को असली में पाने की इच्छा है, तो अपने आप से एक प्रश्ण करना होगा, अभी तक मेरा क्या विकास हुआ है, इतने सालों से मैं ये अलग-अलग करते आ रहा हूं, मेरा क्या विकास हुआ है, आप सोचिए वो बारा सिंगा का बेटा वो भी जब बड़ा हो जाएगा और मनुष्य को देखेगा वो भी अपने आप दोड़ेगा ऐसे ही हम सब जा रहे हैं मुर्ति में माता टेक रहे हैं मुर्ति पूजा कर रहे हैं लेकिन अगर हमें असली में आगे बढ़ना है हमारी उन्नत्ति करनी है तो ये अंद विश्वाश ये पास्ट की जंजीरों को हमें पेकना होगा जानना होगा कि हम एक शेर है वो जो अंदर है उसे पाना है धन्यवाद जानना शवाद इससे बन्यवाद रशार चुआ क्ति करें जाल बहुआ करें लेकिक बहुआ कर दो मैं झाल